डॉक्टर शाम सुंदर दीपते दी पुस्तक, दिल दी विगड रही सेत दा लेक, दिल दी आम बिमारियां ते इलाज दा अगला पाग है, कोलेस्ट्रेल नूं किमें ठीक रखी? कोलेस्ट्रोल बारे आपां कई द्रिष्टी कोणां तो जानकारी हासल केती है, ये दी लोड नूं भी समझेया ते एवी के सिर्फ ते सिर्फ जीव जगत बनस्पती जगत छी नहीं हुंदा, ये दिमाग दी कार गुजारीली मुख लोड है, जे कर कोई शाका हारी है, कोलेस् सोल दी लोडीन दी मातरा नूं के में संतुलंच रख्या जाए, जिस तरा आपां जिकर कीता है के कोलेस्ट्रोल नौं दा हुनर्म नुकी स्रीर कोड है, स्वाल है, बनन ते इस्तेमाल होन दे आनूं पात नूं बढ़ाई रखे, के बने ती स्रीर नूं इस्तेमाल करे, एच डियल वद्ध होए, ट्राई ग्लिसराइड लोडीन दी मातरा चौन, एदी सेथ मंद स्थितीली एम पहलू हन, सेथ मंद खुराग, रोजाना कसरज जस्रीर कम, तीसरा पार नूं का बूच रखना दे चौता लसन दी हो रजाए, बदार थांदी वरतों, इना वक वक तो है मैं खुराग, ये दे तैत असी वक वक सिर लेखा हे, टिन विचार कर सकरें, सारियां किसमा दे खाद बदार थांदी वरतों, दूसरा लोड मताबक उमर पार ते का मन स्वार खाया जावे, तीसरा तेल की चरबी जा थिंद्याई नूं कट करिए, चौता दार थानों कटाईए, सत्वा, रोजाना दी खुराग, चा तन्तू वले खाद बदार थानों जरूर खाईए, ती अठवा, चीनी दी वरतों ते रोक लाईए, एदे विच वी की तेल दा इस्तिमाल वद महत्त पुरन है, एदे नाल खोन चा हर तरा दी फैट, जबें क्ले त्रिप्त, किसम दा अनुपाद, कुलिस्ट्रोल दी वरतों, एदे इन दी आईदे वक्वाग पहलों आपस जुडे होई है, इना बरिया पास जिकर भी कीता है, पर इना दी वरतों दा माप दन ए है, जो के चाहीदा है, खुराग विच सिद्धे पाव जो रोटी सबजी नौली की दे रूप च वरतिया जान्दा है, असिद्धे पाव जो नजर नी होंदा, जमें मुंख फली खानी, उम्मा मूली मातराज, कनक, चावलाज विच्वी, ते दोहां दरांदी लोडी इन दी उर्जादा, ती फी सदी तो वद ना होई, दूसरा, संत्रिप्त किलिस्ट्रोल दी मातराज वद है, जो किसे दिल दी विमारी तो पीड़त है, उनले फार्मूला ए है, पहला, कुल थिंद्याई चो ती फी सदी उर्जा तो वद ना होई, दूसरा, संत्रिप्त थिंद्याई तो सत फी सदी उर्जा वे, तीसरा, कुलिस्ट्रोल 200 मिली ग्र खाद पदार दाना, संत्रिप्त चर्बी, मूफा थि पूफा, पूफा होंदे, पॉली, अन्सेचुरेटिड फैटी एसिड, अंस्त्रिप्त किसम दी चर्बी, ती मूफा होंदे, मोनो, अन्सेचुरेटिड फैटी एसिड, मतलब असंत्रिप्त किसम दी चर्बी, होन, खा आग्पधार दना, फेरे संत्रेप्थ चर्भि धिल फेरे मूफा थी, पूफा। सुरज मुखीच, बारं मूफा विच उन्नी, पूफा विच उनत्तर सफोला संत्रेप्थ चर्भी आठ राथ मूफा च तेरा, पूफा विच उनसी संत्रिप्त चर्बी छ्याली मूफा चुताली पूफा दस सोयबीन चोदा मूफा अठाई ते पूफा अठवंजा कोटन पच्ची पच्ची पच्चा मक्की संत्रिप्त तेरा मूफा स्ताई पूफा सट सरू अठ संत्रिप्त सत्तर मूफा बाई पूफा उंख्फले उन्नी संत्रिप्त अकवंजा मूफा ती पूफा जैतून दा तेल 10 संत्रिप्त 82 मूफा अठ पूफा नारियल 99 संत्रिप्त सत मूफा चार पूफा मक्षण 60 संत्रिप्त संत्ती मूफा तिन पूफा अनाज जो कि असी कंक चावल मक्षी बाजरे दिरूप्त इस्तिमाल कर देयां जेकर पूरा छिलके समेथ खाया जाये ता इस्विट मुझूद विटामिन तन्तू ते काफी हाद तक फैटी असेड प्रापत हो जान देयां इस्विट क्लेस्ट्रोल बिल्कुल नहीं हुंद दाडां ते गिरियां प्रोटीन ता महत्व सुरोत हान इनाज भी विटामन काफी हुंदे है छिलके वडियां दाडां दा इस्तेमाल तन्तू आनू काफी मात्राज परदान कर दा है इनाज कोई कलेस्ट्रोल नहीं हुंदा मीट मुर्गाती मच्ची ये मासा हारी व्यक्ति उन दे बावजूद काट कलेस्ट्रोल वले खुराक है इस वेच ओमेगा थ्री पूफा किसम्दा फैट हुंदा जोके दिल ले चंगा हुंदा है ए फैट होर भी कई चीजांच पाया जानदा है जमें अनाज भी चों कनकते बाजरा दाडां गिरियां चों ओर्द लोविया राजमाँ सोयाबीन अरियां पत्तेदार सबजियां मिचो राई मेथी सरों दे बीचांच राईस बीन कनोला दे तेल जाई मच्चीदियां किसमांच जा में काटला सुर्मई हिलसाद कलेस्ट्रोल दी मात्रा बारेग सूची नाल देती गई है वाक वाक हाद पूरेदुद्दा 100 ते उना सी कुलेस्ट्रोल है, दुद मजदा एक ग्लास तेती कुलेस्ट्रोल है, मलाई या क्रीम लथा दुद एक ग्लास, मलाई ते क्रीम लथा दुद एक ग्लास विच सिरफ चार कुलेस्ट्रोल है, मांदा दुद एक ग्लास पैंती कुलेस्ट्रोल है, सूर्द मास सो ग्र 90 क्लेस्टॉल सो ग्राम चे सो क्लेस्ट्रॉल दे वक फक सरोतां दे मद्देन जर्वी सानों कुछ को हूर गलां दा त्यान रखनां चाहिए रहा है पहला दुद एक वदिया प्रोटीन वाली खुराक है खास करके शाकाहरी लुकानी इस्ट लुडीन दे सारी अमाइनो एसेड अठ हुन दे है जोड़ों के होर शाकाहरी स्रोतां जो छेते साथ होंदे है दुद इच केल्शियम भी काफी मात्राच होंदा है जो के ब्लड प्रेशर नों काबू हेट्रखंट सहाई होंदा है पर दुद विच संत्रिप्त फैट वाद होंदा है कुलेस्ट्रॉल भी एदी वर्तों नो अमर्मताबक देल दी हालत मताबक तब्दील किता जा सकना है जम्जें के मलाई लथा दुद वर्त के जा क्रीम कडेया सप्रेट हा दुद वर्त के दूसरा है कि टेल अपके टेल दी अunted मिकदार बारे गल कीती है जदों सी वी प्रतिशत उर्जाय काईयां या 40 ग्राम की इदी वर्तों दी गाल कर देयां ते बारों गिरियां भी जान चो कड़ियां इस्तेमाल होन वड़ा की है जो सी प्रांठी पूरियां तड़के आदली वर्त देयां इस तो इलावा 10 फी सदी पैट असी खुदरती तौरते फड़ां सब्जियां आजगिरियां चो भी इस्तेमाल कर देयां साड़िस री नू ज़रूरी फैटी एसिट जेमें लिनोलिक ते लिनोलिनिक एसिट बारों खुराक्चो लैन दी लोड़ पैंदी है ये नू ब्रणाण दी सम्रता साड़िस रीट नहीं है वैसे लोड़ीन दी फैटी एसिट सानू दाड़ां ते नास्टो मिल जान देया तीसा चीनी साड़ी खुराकदा अज्जेहा वर्ग है जोके सिर्फ उर्जाई काईयाई दन्दा है येस्ट होर कोई वितात नहीं हुन्दा येदी ज्यादा वर्तों पार्णू वदाओं दिया ते खोन वेच ट्राइगलिसराइड वदाओं दिया खुराकी तन्तू ते क्लेस्ट्रॉल खुराकी तन्तू वेसे थोड़े बहुत सारिया खुराकी वस्तुवां छुन देया पर अनाय दे छिलके पूरी कणक जमान छिलके दार धाना हरे पत्ते वडियां सबजियां ते फड़ां वेचे दी मात्रा वद्ध हुन दिया खुराकी तन्तू साडी खुराक दा एहम आंशान पामे फोग है एदिया उर्जाय काईया दी मात्रा जीरु है पर अंतडियानू सुचारू टांगनाल चलौन लई ते खुराक दे चंगे माडे लोडीन दे गैर जुरूरी ततानू संबण सबाढ़न वेच्वी इना दी प कुलंशील दूजे अकुलंशील कुलंशील तन्तू आंदी पूमिका क्लेस्ट्रोल नूं काटकरंच वद्ध है ये तन्तू पैक्टेन गूंद गूंद कतीरा कुझ के समदे पोली सेक्राइड वेच्छंदे है तुसी मेथी दे भी जानू सबजीच जा वैसी प्यों के दाड़ां खास करके बीन्स विच्विए हंदे है अकुलंशील तन्तू हरियां पतेदर सब्जियां फडान दाल कनक दे छिलके आग चुंदे असल जे फोग है जो मल रहीं बार निकल दे है खुराकी तन्तू आंदे कुदर्ती स्रोथ सब्तो वद ठीक ठेक काफी काट अना ठीक ठीक है मक्की ते कनक काफी काट सूजी मैदा नूडल सेवियां दाड़ां काले छोले राजमा ते सोया बीन सब्तो वद ठीक ठीक है काबली छोले ते होर दाड़ां सब्जियां बीन्स मतर गाजर च सब्तो वद ठीक ठीक है चकंदर मूली शलकम च ते काफी काट अलू फड अम्रूद सेव अंगूर सब्तो वाद नाश पतीच ठेक ठेक पे फड़ांदे रसामिट काफी तट कुझ खराकी तत्तां विच तंतु आंदी मात्रा पूरी कणकता आटा 100 ग्राम अगर है स्तारां पॉइंट 6 ग्राम है काले छुले या मा 14.2 ग्राम मित्थी दे भीज 12 ग्राम मुंगफले 6.1 ग्राम पालक करेला देमरूद 5.6 ग्राम आलू 4 ग्राम केला टाई ग्राम सेव एक ग्राम संत्रा 0.10 ग्राम की इची नी दुद मीट अंडे 0 ग्राम जिनु अपका खुर करता आँ ची तंत्यू अन्हीं मातरा कह रही है खुराकी तंत्यू के में काम करते है पहली गल्त है कि जिगर्च जो क्लेस्ट्रोल बन दे वो दा कुझ हिसा बाईल जूस बुनांदे काम हो दे जो कि अंतरियां ची चर्बी नो जजब करन दे काम हो दे इस पर किरया दौरा जदो खुराक दे हो राता स्रीयच दाखल हूंदे है ताब बच्चे हुई पायल मतलब कलेस्ट्रोल समेथ वी वापस खुन छ चले जान दे है जे खुराक वेच तन्तू होण ता उ खुलेस्ट्रोल नू वापस नहीं जान देन दे के माल रहएं स्रेख तो बाहर ला итог रूय जांदी है एङ ब Commission झीघर वीच क्लीस्ट्रोल भनहांँ दी सम्रथानो भी कट कर विया एवि केहा जान दां के तन तो अपनी प्रकिरे रहीं को एख लिक जो कलेस्ट्रोल बनान विचो रुकावट पॉन दिया। ये तो इलावा तंतुवाँ दैवी फायदा है कि इक होन विच शुगर दी मात्रानू कट करन जी सहाई हुन दिया। इन अच पाणी सुखन दी वद सम्रथा होन कारण अंतडियानू कारज शील राख दिया ते कबस दी शिकायत नहीं हुन दी। अपणी खुराग विच तंतुवाँ दी मात्रावदा अनली येस येंज कर सकने। पहला ब्रेड दी थां दलिया खाया जाए। पूंगरियां दाडां खास करके काले छोले खाये जां। हरियां सब्जियां ते पूरी कणक दी आटे दी रोटी। ते अगला है जित्थे के ते संभव होवे छिल के समेथ फाल खाये जा। खुराक की तंतुआं दी महत्ता जान दी हुई भी ए देखन वेच आया कि लोडीन दी मातरा दा अद्धा वी रोजाना इस्तेमाल नहीं हुँदा। सगो बह राश्ट्री कम्पनियां दे खुराक के तरच प्रवेश करनल तंतुआं वली खुराक होर काट रही है। फास्ट फूड क्रीम वले डेजर्ट आद जूस दे होर क्रीम चॉकलेट ड्रिंक वाद रहे है। जोके तंतुआं दी मातरा जीरो है। खुराक की तंतुआं नूं जेकर हरियां सबजियां फडा आत तो नहीं लिया जा सकता। तासी इस सब गोल गुंद कतेरा मेठी दे बीजात चीजानों रुजाना किसे ना किसे तना इस्तेमाल कर सकते है। एक चम्माच इस सब गोल जा मेठी दे बीज डाल सबजी देई जा वैसी पाणी नाल रूटी खानतू पहला लाई जास।